नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां हम बात करते हैं फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट्स की इंटरेस्टिंग दुनिया के बारे में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक स्टॉक जो आजकल काफी न्यूज में है, rpower यानी reliance power. तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले थोड़ा बैकग्राउंड दी देते हैं। reliance power मुकेश अंबानी के रिलायंस ग्रुप का हिस्सा था, जो पावर जनरेशन और डिस्ट्रीब्यूशन में डील करता है। 2008 में जब ये आईपीओ पे आया था तो काफी हाइप थी, लेकिन बाद में स्टॉक का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा। अगर हम स्टॉक परफॉर्मेंस की बात करें तो इनिशियल हाइप के बाद rpower का स्टॉक काफी गिर गया, लेकिन रीसेंट डेवलपमेंट्स को देखते हुए इसमें एफआईआर से थोड़ी मूवमेंट देखी जा रही है। अब ये स्टॉक किस डायरेक्शन में जाएगा वो समझना काफी इंटरेस्टिंग होगा। अब बात करते हैं रीसेंट अपडेट्स की। rpower ने कुछ नई प्रोजेक्ट्स और इनिशिएटिव्स अनाउंस किए हैं जो इन्वेस्टर्स को ऑप्टिमिस्टिक कर रहे हैं। रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में भी rpower अपना प्रेजेंस बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, कंपनी ने रिन्यूएबल एनर्जी में इन्वेस्ट करने का डिसीजन लिया है, जो फ्यूचर के लिए काफी प्रॉमिसिंग है। ये एक पॉजिटिव साइन है, लेकिन हमेशा याद रखें, स्टॉक मार्केट में कोई भी इन्वेस्टमेंट रिस्क के साथ आता है। अब थोड़ा फाइनेंशियल एनालिसिस की बात करते हैं। काफी एक्सपर्ट्स का मानना है कि rpower का फ्यूचर थोड़ा चैलेंजिंग हो सकता है, लेकिन अगर ये अपने प्रोजेक्ट्स को सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करते हैं तो स्टॉक में ग्रोथ पोटेंशियल भी है। फाइनेंशियल रेशियोज और बैलेंस शीट को देखते हुए कुछ एक्सपर्ट्स कॉशियस है तो कुछ ऑप्टिमिस्टिक। एक्सपर्ट rpower का फ्यूचर लार्जली उनके एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज और मार्केट कंडीशंस पे डिपेंड करेगा। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में ग्रोथ पोटेंशियल जरूर है, लेकिन ये देखना होगा कि rpower उस अपॉर्चुनिटी को कैसे यूटिलाइज करता है। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी डिस्कशन rpower के बारे में। अगर आप सोच रहे हैं इसमें इन्वेस्ट करने का, तो हमेशा अपना रिसर्च जरूर करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नए अपडेट्स और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी इन्वेस्टिंग। लेस।